आपने बहुत सी कंपनीज के ऐसे बहुत सारे रेडीमेड Plans का नाम सुना होगा, जैसे कि guaranteed growth plan, max saving plan, wealth goal plan, guaranteed future plan वगैरह वगैरह। तो जितने अट्रैक्टिव इनके नाम होते हैं, एक्चुअली में इतने अट्रैक्टिव इनके रिटर्न्स नहीं होते, ऑल्दो बताया और दिखाया कुछ ऐसे ही जाता है। तो ये Plans होते हैं जिनमें आप हर महीने या फिर ईयरली एक सर्टेन अमाउंट पे करते हैं, जिसको प्रीमियम कहा जाता है। ये प्रीमियम आप पाँच साल के लिए, दस साल के लिए या फिर उससे भी लंबे ड्यूरेशन के लिए पे कर सकते हैं। और एक फिक्स ड्यूरेशन के बाद, लेट्स से दस साल के बाद या फिर पाँच साल के बाद जो भी ड्यूरेशन आप चूज़ करते हैं, आपको उस ड्यूरेशन के कंप्लीट हो जाने के बाद मिलता है एक गारंटीड लमसम अमाउंट। ये अमाउंट कितना होगा ये हम अभी देख लेंगे। और इतना ही नहीं, साथ ही साथ आपको दिया जाता है इंश्योरेंस कवर, यानी कि इस प्लान ड्यूरेशन के बीच में अगर आपकी डेथ हो जाती है तो आपकी फैमिली को यानी कि आपके नॉमिनी को दिया जाता है एक लमसम अमाउंट। और ये लमसम अमाउंट होता है आपका जो भी ईयरली प्रीमियम है उसका टेन टाइम्स। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका ईयरली प्रीमियम है 2.5 लाख रुपीस, यानी कि 25 लाख रुपए का लमसम अमाउंट आपके नॉमिनी को दिया जाएगा। वाह यार, ये तो मस्त प्लान है, ऐसे Plans में तो फायदा ही फायदा है। मैच्योरिटी पे गारंटीड लमसम अमाउंट मिलेगा जो कि टैक्स फ्री होगा, और भगवान ना करे अगर डेथ हो जाए तो मेरी फैमिली कवर्ड है। मतलब इससे ज्यादा किसी को और क्या चाहिए होगा। तो सुनने में तो अच्छा है, लेकिन जरा इसकी सच्चाई को जान लेते हैं। तो अगर आप मेरी स्क्रीन पर देखेंगे, मैंने यहाँ पर एक वेबसाइट ओपन की हुई है, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, हमें बस ऐसे ही कुछ Plans के जो रिटर्न्स हमें मिलते हैं उन्हें देखना है। तो अभी के लिए थोड़ा सा सस्पेंस जनरेट करने के लिए मैंने यहाँ पर जो रिटर्न्स या फिर इंटरेस्ट वाला जो कॉलम है उसको मैंने ब्लर करके रखा हुआ है। तो मैंने यहाँ पर चूज किया हुआ है इन्वेस्टमेंट अमाउंट जो कि है ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ का। मैं ये इन्वेस्ट करना चाहता हूँ दस साल के लिए, और जो मुझे पैसा विड्रॉ करना है ये मुझे विड्रॉ करना है दस साल के बाद। तो इन सभी इनपुट्स के हिसाब से अगर हम प्लान नंबर वन देख लेते हैं तो ये प्लान नंबर वन मुझसे कह रहा है कि मैंने जो टोटल पैसा इन्वेस्ट किया है अगले दस साल में, ये मैंने इन्वेस्ट किया है चौबीस लाख रुपए। दस साल के बाद इस प्लान के हिसाब से जो मुझे पैसा मिलता है वो मुझे मिलता है बढ़ के, यानी कि thirty three point one lakh rupees. तो मैंने इन्वेस्ट किए हैं चौबीस लाख रुपए और मुझे दस साल के बाद मिल रहे हैं एक्स्ट्रा नौ लाख रुपए, यानी कि thirty three point one lakh rupees. और साथ ही साथ जैसे कि मैंने आपको बताया था कि क्योंकि मैं इस प्लान में सालाना जो पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूँ बीस हज़ार रुपये के हिसाब से, मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ टू पॉइंट फोर लाख रुपीज़, जो कि मेरा एनुअल प्रीमियम होगा। यानी कि 2.4 लाख इंटू 10 अगर हम करते हैं तो यहाँ पर मुझे जो इंश्योरेंस कवर मिलता है in case of my death, वो मुझे मिलता है 24 लाख रुपीस का। मतलब मुझे नहीं, मेरे नॉमिनी को जो मिलेगा वो मिलेगा 24 लाख रुपीस का। तो 10 साल बाद पैसा मुझे बढ़ के मिल रहा है, इस 10 साल की ड्यूरेशन में मुझे इंश्योरेंस मिल रहा है 24 लाख रुपए का। तो यहाँ तो हमें अच्छा फायदा देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं एक एस आई पी कैलकुलेटर की तरफ। एस आई पी कैलकुलेटर आपने कई बार वीडियोज़ में देखा होगा, खुद भी यूज़ किया होगा। तो सेम इनपुट्स मैं यहाँ पर भी डाल देता हूँ। मैंने अपना मंथली इन्वेस्टमेंट अमाउंट डाला हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का।
एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न्स जो हम अज्यूम करते हैं म्यूचुअल फंड्स में मरे से मरे जो हमें रिटर्न्स मिल सकते हैं, मेरे ख्याल से आपको यहाँ पर कम से कम तेरह परसेंट के रिटर्न्स लॉन्ग टर्म में तो मिलने ही चाहिए। और टाइम पीरियड मैंने यहाँ पर चूज़ किया हुआ है टेन ईयर्स का, तो अगेन उसके हिसाब से मेरे पास जो यहाँ पर इन्वेस्टेड अमाउंट बन जाता है, जो पैसा मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ वो बन जाता है चौबीस लाख रुपए का। एस्टिमेटेड रिटर्न्स जो मुझे मिलते हैं वो मिलते हैं पच्चीस लाख तैंतीस हज़ार रुपये के। तो मेरी जो टोटल वैल्यू बन जाती है आफ्टर टेन ईयर्स ये बन जाती है forty nine lakh thirty three thousand rupees के आसपास की। तो अगर मैं mutual fund में कम से कम रिटर्न्स के हिसाब से यानी कि तेरह परसेंट के रिटर्न्स के हिसाब से पैसा डालता हूं तो यहां से मुझे मिलते हैं फोर्टी नाइन लाख रुपीस। वहीं जो ये प्लान मुझे दे रहा है, ये प्लान मुझे दे रहा है सिर्फ thirty three point one lakh rupees, यानी कि लगभग पंद्रह सोलह लाख रुपए का झोल यहाँ पर है। इतना पैसा ये प्लान मेरा खा गया है। अब अगर मैं ये जो रिटर्न्स वाला कॉलम था इसको अनहाइड कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मिल रहा है वो मिल रहा है सिर्फ सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट का, जबकि mutual fund के केस में हम अज्यूम कर रहे थे कि कम से कम थर्टीन परसेंट तो आपको मिल ही जाने चाहिए। तो ऑलमोस्ट आधे रिटर्न्स मुझे इस प्लान से मिल रहे हैं, जिसकी वजह से मेरे जो रिटर्न्स हैं वो हो जाते हैं कम। तो अब आप मुझे बताइए कि क्या इन Plans में आपको कुछ भी फायदा देखने को मिल रहा है? क्या सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट के रिटर्न्स को आप कुछ भी अच्छे रिटर्न्स कहेंगे? आज के टाइम पे FD से ही आपको नौ परसेंट के रिटर्न्स मिल जाते हैं, उसके ऊपर अगर आप अपने टैक्स स्लैब के हिसाब से टैक्स भी पे करोगे तब भी फायदे में रहोगे। अब आप कहोगे कि भाई इस प्लान के अंदर हमें चौबीस लाख रुपए का लाइफ इंश्योरेंस भी तो मिल रहा है। तो भाई साहब या बहन जी चौबीस लाख रुपए छोड़िए, अगर आप अच्छे से अच्छे ब्रांड का पचास लाख रुपए का term insurance plan भी ले लेंगे तो वो भी आपको साढ़े सात सौ रुपये पर मंथ में आराम से मिल जाएगा। यानी कि अलग से पचास लाख रुपए का term insurance लेने में आपके दस साल में पैसे खर्च होंगे यही कोई नाइन्टी थाउजेंड रुपीज। अगर आप एक लार्ज कैप mutual fund या फिर एक इंडेक्स फंड में भी अपना पैसा डालते हैं तो वहां पर आपको ऑलरेडी पंद्रह लाख रुपए या फिर सोलह लाख रुपए एक्स्ट्रा मिल रहे हैं। अगर आप term insurance के एक लाख रुपए घटा भी देते हैं तब भी आप कम से कम फोर्टीन लाख रुपीज के प्रॉफिट में रहते हैं। अब आप बताइए कि आपका ज्यादा फायदा किस चीज में है। और सबसे खराब चीज इन guaranteed plans की अगर मैं आपको बता देता हूं तो आप अपना पैसा इन Plans में से पांच साल से पहले कुछ भी करके नहीं निकाल सकते। आप अगर एक साल के बाद पैसा इन्वेस्ट करना बंद भी कर देते हैं तब भी आपका पैसा अगले चार साल तक फ्रीज रहता है। तो हमेशा याद रखिए कि ऐसे Plans में कभी भी अपना पैसा इन्वेस्ट ना करें जहां पर इंश्योरेंस प्लस इन्वेस्टमेंट एक ही प्लान में आते हों। और अगर आप बिल्कुल beginner हैं, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए कंफ्यूज हैं कि कौन सा mutual fund बाय करें एज अ beginner, किस mutual fund से आपको अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं, तो ये वाली वीडियो देख लीजिए। इससे ज़्यादा आसान काम आपके लिए और कुछ हो ही नहीं सकता। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.